हेलो एवरीवन, हम CLASS 7 MATHS chapter 6 कर रहे थे जिसका नेम था the triangle and its properties, और ये स्ट्रिक्टली हम NEW BOOK के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। देखिए इसकी exercise 6.1 कंप्लीट करना हमने स्टार्ट किया था, जिसकी प्रीवियस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 1 कर लिया था। आज हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2 और उसके आगे के क्वेश्चंस। सबसे पहले क्वेश्चन 2 में लिखा हुआ है draw of sketches for the following, कह रहे इसके डायग्राम्स बनाओ। सबसे पहले ए पार्ट कह रहे हैं in triangle ABC BE is a median. कह रहे हैं कि जो ट्राइंगल एबीसी है उसमें बीई एक मीडियन है। इसके प्रीवियस पार्ट में हमने बहुत अच्छे तरह से समझा था कि मीडियन होता क्या है। क्लियर। तो सबसे पहले क्वेश्चन 2 ए पार्ट। अब ट्राइंगल एबीसी बनाने के लिए बोल रहे हैं तो सबसे पहले हम एक ट्राइंगल बना देते हैं। क्लियर, एबीसी ट्राइंगल नाम रखेंगे इसका। तो ए नीचे वाला, बी इस तरीके से और ये सी। क्लियर, एबीसी मैंने एक ट्राइंगल बना दिया। इसके बाद कह रहे हैं कि बीई उसमें क्या है, मीडियन है। क्लियर, बीई मीडियन है तो ये बी से लेकर के, अब मीडियन होता क्या है, मीडियन इसमें हमें क्या करना रहता है कि जो, अब बी से तो एक वर्टेक्स मैं बी ले लूंगा, लेकिन जो ई होगा वो सामने वाली साइड को क्या कर देगा, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा। Clear, median divide, uh, triangle into two equal parts और opposite side into two equal part. तो जो मैंने ये सामने वाली साइड बनाई है ये बीच में से, ये क्या करेगी, इसको और इसको दो इक्वल पार्ट में क्या कर देगी, डिवाइड कर देगी। एसी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगी और ये जो पॉइंट यहाँ पे बनेगा ये ई कहलाएगा। क्लियर, तो ऐसा कुछ डायग्राम बन जाएगा हमारा फर्स्ट पार्ट का। क्लियर, ए पार्ट हमारा डन। अब हम आ जाते हैं सेकंड पार्ट पे। इस सेकंड पार्ट में ये लोग कह रहे हैं हमसे कि देखिए ध्यान से, in triangle P Q R, अब हमें एक ट्राइंगल पी क्यू आर बनाना पड़ेगा जिसमें पी क्यू और पी आर दोनों एल्टीट्यूड हैं ट्राइंगल की। अब एल्टीट्यूड होता क्या है, जो 90 डिग्री पर होता है। क्लियर, तो एक ही ट्राइंगल में दो एल्टीट्यूड बनानी है, वो भी सेम वर्टेक्स से, पी वर्टेक्स से। तो सबसे पहले तो हम, अ, बना लेते हैं। देखो कुछ इस तरीके का डायग्राम बनेगा, आपको राइट एंगल ट्राइंगल बनाना पड़ेगा। मैं साइड में बना रहा हूँ, बता रहा हूँ। तो इसमें ये 90 डिग्री एंगल आएगा। अब इसको अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो दोनों साइड है ये क्लियर, ये एक दूसरे पर परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री पर है। अगर ये मान लेता हूं तो इसकी परपेंडिकुलर ये होगी और ये मान लेता हूं तो इसकी परपेंडिकुलर ये होगी। क्लियर, इस वजह से इसका डायग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा। देखिए मैं बना के बताता हूँ आपके लिए, बी वाले पार्ट का ऐसा 90 डिग्री वाला राइट एंगल ट्राइंगल हमारा बनेगा। क्लियर, एग्जैक्ट 90 डिग्री बनाना ये।
क्लियर। जिसमें P जो रहेगा वो 90 डिग्री जिस पर बनना है वो हो जाएगा, और ऊपर हम Q लिख देंगे और ये R बना देंगे, ठीक है। तो PQ और ये जो PQ है, PQ और ये PR दोनों एक दूसरे पर परपेंडिकुलर रहेंगी और इस वजह से ये दोनों एल्टीट्यूड भी हो जाएंगी, क्लियर। तो इस तरह से हमारा बी वाला पार्ट के बाद डायग्राम बन जाएगा। इसके बाद हम आ जाएंगे थर्ड वाले पार्ट पे। थर्ड वाले पार्ट पे सी वाले पार्ट में ये क्या कह रहे हैं कि in triangle X Y Z, अब हमें एक एक्स वाई जेड ट्राइंगल बना रहा है जिसमें कह रहे हैं कि Y L is an altitude in the exterior of the triangle. कह रहे हैं कि X Y Z angle triangle बनाओ जिसमें वाई एल जो रहेगी वो एल्टीट्यूड रहेगी लेकिन ट्राइंगल के बाहर रहेगी वो एल्टीट्यूड। तो इस वजह से इसको हमें क्या करना पड़ेगा, एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल बनाना पड़ेगा। ऑब्ट्यूज मतलब एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल क्या होता है, जिसमें एक एंगल ऑब्ट्यूज होता है। देखो इस तरीके से ये हमने एक ऐसा ट्राइंगल बना दिया, ठीक है। ये एक स्ट्रेट लाइन रहेगी बट ये थोड़ी सी कर्व्ड हो सकती है क्योंकि मैं स्केल से नहीं बना रहा हूँ, क्लियर। फिर भी मैं कोशिश करता हूँ ऐसा एक ऐसा फिर ये, ठीक है। तो ये ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल आपको बना लेना है। उसके बाद इसमें देखो आपको नेमिंग करनी है, ये मैं y लेता हूँ और x, y और ये z। अब अगर मैं YL मुझे एल्टीट्यूड बनानी है, क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी क्वेश्चन में बोल चुका है कि YL क्या होनी चाहिए, एल्टीट्यूड, और एल्टीट्यूड एक्सटीरियर होनी चाहिए, मतलब बाहर होनी चाहिए ट्राइंगल के, exterior of the triangle, clear. तो अगर मैं YL की एल्टीट्यूड बनाऊंगा तो देखो कुछ ऐसी आएगी, एल्टीट्यूड क्या होती है, बिल्कुल 90 डिग्री पर, क्लियर। तो एक कुछ ऐसा डायग्राम बनेगा, एल्टीट्यूड पे ऐसा साइन भी होता है, और ये जो पॉइंट आया जो नीचे, इसको मैं L दे दूंगा, ठीक है। तो ये YL मेरा एल्टीट्यूड भी हो गया और जो कि एक्सटीरियर ऑफ द ट्राइंगल है, और ये एक्स वाई जेड ट्राइंगल का बन चुका है मेरा। तो this is the answer for the C part, clear. अब हम करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 3। देखिए क्वेश्चन 3 में क्या लिखा हुआ है, verify by drawing a diagram if the median and altitude of an isosceles triangle can be same. सबसे पहले इन्होंने बोला कि आइसोसेलेस ट्राइंगल। अब आइसोसेलेस ट्राइंगल होता क्या है, वो ट्राइंगल जिसकी दो साइड्स इक्वल होती है, मतलब ये साइड ये साइड, मतलब the triangle whose two sides are equal are known as isosceles triangle, ये सब जानते हैं। इन्होंने बोला कि डायग्राम बनाओ एक आइसोसेलेस ट्राइंगल का और उस ट्राइंगल में देखो कि मीडियन और एल्टीट्यूड दोनों सेम होती हैं कि नहीं, मतलब एक ही लाइन बनेगी, वही उसकी एल्टीट्यूड कहलाएगी और वही उसकी मीडियन कहलाएगी। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 3 अगर मैं बनाऊं, देखिए आइसोसेलेस ट्राइंगल कुछ ऐसा देखने को हमें मिलता है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आप स्केल से बनाएंगे ऐसा, क्लियर।
तो इसमें क्या होगा, इस ट्राइंगल को मैं नेम भी दे देता हूँ, आप चाहें तो ए बी सी मैं इसका नेमिंग कर देता हूँ, है ना। अब ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है, इस वजह से इसकी मैं सपोज करता हूँ ये वाली साइड और ये वाली साइड, ये दोनों एक दूसरे के क्या है, इक्वल है। तब मैं इसकी मीडियन जो बनाऊंगा तो मीडियन क्या होगी मेरी, बिल्कुल इसके सेंटर से निकलेगी, मतलब ए से स्टार्ट होगी और बी सी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगी, तो ऐसी जाएगी वो, ठीक है, ऐसी ऐसी लाइन जाएगी बिल्कुल स्ट्रेट, ठीक है। अब आपको देखने को मिल रहा होगा कि ये जो मैंने बनाई तो एल्टीट्यूड है, ठीक है, लेकिन ये क्या कर रही है, सामने वाली साइड को दो इक्वल पार्ट में इसने क्या कर दिया, तोड़ दिया। तो यही मेरी एल्टीट्यूड हो गई और यही मेरी मीडियन हो जाएगी, यही मेरी एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड और यही मेरी एंड मीडियन, ये वाली जो साइड है येलो कलर से जो हमने बनाई है, ठीक है। तो इसका मैं नेमिंग भी कर देता हूँ, मान के चलो इसको मैं ई दे देता हूँ, तो ए ई जो हमारी है वो क्या हो गई हमारी एल्टीट्यूड भी और मीडियन भी हो गई। क्लियर है। तो बस इतना करना है और इसमें साइड इक्वल है ए बी और ए सी, और आपके टीचर्स इस तरीके से लिखवाएं आप उससे लिख सकते हो, बाकी इतना डायग्राम काफ़ी है। क्लियर। तो बच्चों इस तरीके से हमारे Question 2 और Question 3 भी हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। इसके बाद देखेंगे exercise 6.2 नेक्स्ट वीडियो में। सारी वीडियोस की लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, प्लेलिस्ट बनी हुई है तो उस प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, उस पर क्लिक करूंगे सारी वीडियो सारे पार्ट एक साथ ओपन हो जाएंगे। बाकी कोई भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, बाय।